Hi everyone, welcome back to my channel. तो आज मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ step by step beginners makeup look और मैंने बहुत ही सॉफ्ट सा पिंक आई मेकअप किया है और बहुत ही अच्छा टर्न आउट होकर आया है ये। आई होप आप लोग को पसंद आएगा। अगर पसंद आए तो please do like, share and subscribe to my channel. So yeah let's get started. तो मेकअप करने से पहले हमेशा अपने स्किन केयर को आपको फॉलो करना है। जैसे कि पहले मैं अप्लाई कर रही हूँ good vibes का ये toner है रोज़ ग्लो का। अगर आपके पास कोई toner नहीं है तो आप सिंपल सा रोज़ वाटर का भी यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद आपने यूज़ करना है कोई भी मॉइस्चराइज़र। तो मैं यूज़ कर रही हूँ good vibes का लोटस का illuminating cream है ये, और ये ऑयली स्किन वालों के लिए नहीं अच्छा है। जिनकी नॉर्मल टू ड्राई स्किन है उनके लिए काफ़ी अच्छा है। मेरी ड्राई स्किन है और ये मुझे बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है। ओके, तो मॉइस्चराइज़र अप्लाई करने के बाद आपको यूज़ करना है primer. तो अगर आपके पास primer नहीं है तो आप एलोवेरा जेल का भी यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यूज़ कर रही हूँ sfr का all day primer. ये आता है वन फिफ्टी रुपीज़ का, आपको आपके पास के लोकल मार्केट में भी ये इजीली मिल जाएगा। Primer जो है हमारे ओपन पोर्स को ब्लर आउट करता है एंड मेकअप को भी लॉन्ग लास्टिंग रखता है। Then के बाद मैं यूज़ कर रही हूँ Maybelline का foundation in the shade three ten sun beige. अगर आप मेरे स्किन टोन के हो तो ये शेड आप ट्राई कर सकते हो। ये shade medium to fair skin को सूट करेगा। तो आपके पास जो भी foundation अवेलेबल होगा आप वो यूज़ कर सकते हैं। आपको आपके फेस और नेक पर अच्छे से अप्लाई करना है ताकि हमारा फेस और नेक का कलर जो है वो इवन लगे। और इस foundation पर मैंने फुल डिटेल्स रिव्यू किया है, अगर आपको देखना होगा तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर आप देख सकते हैं। तो मैं ब्लेंड करने के लिए ब्यूटी ब्लेंडर का इस्तेमाल कर रही हूँ जो कि है पूना स्टोर का। मैं ब्रश से ब्लेंड नहीं करती हूँ, मुझे ब्यूटी ब्लेंडर से ही ब्लेंड करना पसंद है। तो नेक्स्ट उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ Maybelline का concealer. इसको मैं अपने डार्क सर्कल्स के पास थोड़ा अप्लाई कर रही हूँ, माउथ के अराउंड, और थोड़ा आईलिड पर आपको अप्लाई करना है एंड फॉरहेड और नोज़ पर। आईलिड पर हम इसलिए अप्लाई करते हैं ताकि जो भी हम शेड्स उस पर अप्लाई करें उसका शेड्स का जो कलर है वो उभर कर दिखे। तो इसको मैं अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ और ये concealer बहुत ही अच्छा है। Then उसके बाद आपको फेस को सेट करना है। तो फेस को सेट करने के लिए आपके पास जो भी कॉम्पैक्ट होगा आप वो यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यूज़ कर रही हूँ ये Maybelline का compact in the shade pearl. So आपको ड्रैग नहीं करना है, इस तरीके से डैप डैप करके अच्छे से सेट करना है फेस को।
ओके, फेस को हमने सेट कर लिया है। उसके बाद मैं आईब्रोज़ को फिल इन करूँगी और आईब्रोज़ को फिल इन करने के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ वेट एंड वाइल्ड की आईब्रो पेंसिल, जो कि मेरी बहुत ज़्यादा फेवरेट है। इसमें आपको दूसरी साइड पर पेंसिल के साथ साथ एक स्पूली ब्रश भी मिल जाता है। तो अगर आप BEGINNERS हो तो आप जो है पेंसिल का ही यूज़ करें, बिकॉज़ BEGINNERS को ब्राउ पोमेड या ब्राउ पाउडर यूज़ करना नहीं आता है, तो इसलिए मैंने ये वाली पेंसिल यूज़ की है। तो आपको क्या करना है, जिस शेप में आपकी आईब्रोज़ है उस शेप में आपको पेंसिल से अच्छे से अप्लाई करना है, शेप देना है। देन अच्छे से हल्का हल्का सा ना स्ट्रोक में आईब्रोज़ को फिल इन करना है कुछ इस तरीके से। और आप डिफरेंस देख सकते हो दोनों आईब्रोज़ में। देन उसके बाद आपको स्पूली ब्रश से ही जो भी एक्सेस होगा ना इस तरीके से करने पर रिमूव हो जाता है। उसके बाद हम बढ़ेंगे आई मेकअप पर। तो आई मेकअप के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ maanage professional eyeshadow palette. उसमें से मैंने ये लाइट सा ना पिंक शेड लिया है और इसको मैं अपने जस्ट आउटर वी पर प्लेस करके इस तरीके से अप्लाई करते जा रही हूँ। और अच्छे से आपको ब्लेंड करना है आई शेडोज़ को। अगर आप अच्छे से ब्लेंड नहीं करोगे तो आपका आई मेकअप जो है वो अच्छा नहीं दिखेगा। तो उसके बाद अगेन मैंने वही शेड लेकर थोड़ा सा और डार्कर करने के लिए अच्छे से और अप्लाई करती जा रही हूँ कुछ इस तरीके से। देन सेम शेड मैंने लिया है और उससे थोड़ा सा डार्कर शेड लिया है जो कि बरगंडी शेड है, और मैं अपने क्रीज लाइन पर इस तरीके से अप्लाई करती जा रही हूँ। और आप देख सकते हो कितना अच्छे से सॉफ्ट सा पिंक, आ, जो है eye makeup turn, turn out होकर आया है। देन सेम जो पिंक शेड मैंने लिया था उस इसी को फिंगर की हेल्प से अपनी पूरी आईलिड पर इस तरीके से अप्लाई करती जा रही हूँ। और, अ, शेड्स जो है ना फिंगर की हेल्प से ज़्यादा पिगमेंटेड होते हैं, तो इस तरीके से मैं अप्लाई कर ले रही हूँ। आईलाइनर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ lakme insta का आईलाइनर, जो कि हर BEGINNERS के पास ये अवेलेबल होगा। बिकॉज़ जब मुझे कुछ मेकअप नहीं आता था तब मेरे पास पहला लाइनर था जो कि फ़र्स्ट परचेस था मेरा यही वाला लाइनर। तो इससे आपको क्या करना है, विंग आईलाइनर ड्रॉ करना है। विंग आईलाइनर ड्रॉ करने के लिए आपको आउटर वी की तरफ से ना एक विंग, एक लाइन ड्रॉ करनी है ऊपर की तरफ। देन सिंपल सा बेसिक लाइनर हम कैसे लगाते हैं वैसे लगाकर वहाँ जो विंग हमने लगाई है उससे जॉइन कर लेना है। और आप देख सकते हो कितना अच्छे से विंग आईलाइनर ड्रॉ हो चुका है। तो लाइनर लगाने के बाद आपको लगाना है मस्कारा। तो मस्कारा के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ maybeline का हाइपर कर्ल मस्कारा। तो इसके तीन से चार कोड मैं अप्लाई कर रही हूँ upper lashes and bottom lashes पर, बिकॉज BEGINNERS हो तो आई लैशेज़ लगाना नहीं आता, तो आप ना, अ, मस्कारा जो है तीन से चार कोड लगाओगे तो बहुत ही अच्छा सा आई लैशेज़ पर वॉल्यूम आ जाता है। देन हम बढ़ेंगे फेस कॉन्टूरिंग की तरफ। तो फेस कॉन्टूरिंग के लिए आपको क्या करना है, ये जो कॉन्टोर स्टिक आती है, इस जो क्रीमी कॉन्टोर स्टिक आती है, आप वो यूज़ करो बिकॉज़ पाउडर कॉन्टोरिंग जो आता है वो थोड़ा सा डिफ़िकल्ट होता है यूज़ करना। तो ये मैं यूज़ कर रही हूँ मार्स की थ्री डी कॉन्टोरिंग स्टिक, जो कि काफ़ी अफोर्डेबल है। ये आपको आपके लोकल मार्केट में भी मिल जाएगी। और ये आई थिंक मैंने कफ्स एंड लैशेस पर से परचेज़ किया था। तो इसको अच्छे से आपको अपने फेस पर लगाकर और जहाँ पर मैंने लगाया है चिक्स के नीचे, तो उस तरीके से आपको ब्यूटी ब्लेंडर लेकर अपवर्ड डायरेक्शन में ना इस तरीके से ब्लेंड करते जाना है। और इससे जो है हमारा फेस जो है बहुत ही अच्छे से शार्प लगता है। देन उसके बाद मैं यूज़ कर रही हूँ ये ब्लश जो कि है ए डी एस का, जो कि फिफ्टी रुपीज़ का आता है और ये लाइट पिंक कलर का है और इसमें थोड़ा सा शिमर पार्टिकल्स भी है। तो इसको मैं अपने चिक्स पर अच्छे से अप्लाई कर रही हूँ। उसके बाद आपको करना है फेस को हाईलाइट। तो मैं यूज़ कर रही हूँ इन कलर का शिमर ब्रिक highlighter और इसको मैं अपने फेस के हाईएस्ट ऑफ पॉइंट्स पर अप्लाई कर रही हूँ। और ये बहुत ही अच्छा है, काफ़ी अफोर्डेबल है और इसमें मेरा शेड है ज़ीरो फाइव रेडिएंट। तो
और ये हाइलाइटर पर मैंने रिव्यू किया है, अगर आपको देखना होगा तो आप नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर चेक कर लीजिएगा। एंड हाइलाइटर को ना मैं थोड़ा सा अपने इनर कॉर्नर पर भी लगा रही हूँ, इससे जो आई मेकअप है तो वो बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, आइज़ ना थोड़ी सी ऐसी उभर कर दिखती है। तो अच्छे से मैंने इनर कॉर्नर पर लगा लिया है। उसके बाद मैं सेटिंग स्प्रे यूज़ कर रही हूँ मेकअप को लॉन्ग लास्टिंग रखने के लिए। तो ये मैंने यूज़ किया है sfr का ऑल डे सेटिंग स्प्रे। तो अच्छे से फेस पर आपको स्प्रे कर लेना है, देन ब्यूटी ब्लेंडर से डैब डैब करके स्किन में ऑब्जर्व कर लेना है। देन लास्ट मैं अप्लाई कर रही हूँ लिपस्टिक। तो लिपस्टिक के लिए मैंने यूज़ किया है मेरी फेवरेट वन जो कि है Bella voste की liquid lipstick in the shade cinnamon. और ये न्यूड पिंक कलर है और बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है लगाने पर। तो आप देख सकते हो मैंने अच्छे से लगा लिया है। So guys here is my final finish look. I hope आप लोग को ये मेकअप लुक पसंद आया होगा। अगर गाइज चैनल पर नए हो तो रेड वाला जो सब्सक्राइब का बटन दिख रहा है ना उसको प्रेस कर देना एंड बाजू में जो बेल बनी होगी उसे भी हिट कर देना एंड इस वीडियो को लाइक एंड शेयर ज़रूर करिएगा। और हाँ, जो ज्वेलरी मैंने पहनी है वो अमेज़ॉन की है एंड कुर्ती जो है फ्लिपकार्ट की है। सारे जो बाय लिंक्स है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो आप वहाँ से जाकर चेक कर सकते हैं। तो मैं मिलती हूँ मेरे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care, stay blessed, bye bye.